नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका STENO GURUJI यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज के वीडियो हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश पुलिस से जो वैकेंसी आई है, जिसमें आपका उप निरीक्षक गोपनीय, पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक एवं पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा के पदों पर जो सीधी भर्ती निकाली गई है, इसके बारे में यहाँ पे डिटेल में चर्चा करने वाले हैं कि क्या योग्यता रखी गई, कौन-कौन अप्लाई कर पाएगा, क्या पे लेवल रखा गया, लास्ट डेट कब है, शॉर्ट हैंड की स्पीड क्या होगी और टाइपिंग की स्पीड क्या होगी, कौन-कौन सी डिग्री मान्य होगी इसमें, कंप्यूटर सर्टिफिकेट की कौन से सर्टिफिकेट चलेगा, उस सब बारे में यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा और अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके Notification बेल ना रखना, जिससे इंपॉर्टेंट वीडियो आपकी मिस ना हो। तो दोस्तों यहाँ पे जो वैकेंसी निकाली गई है, ये इसका फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा सात तारीख से, सात जनवरी से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो जो लोग शॉर्ट हैंड सीखते हैं या सीख रहे हैं या सीख लिए हैं वो गोपनीय वाला फॉर्म भर पाएंगे, ठीक है। बाकी जिनको टाइपिंग टाइपिंग आती है उप निरीक्षक लिखी लिपिक वाला और दूसरा लेखा वाला भर पाएंगे, ठीक है। जिनको शॉर्ट हैंड नहीं आती वो गोपनीय वाला उनको भरने, क्योंकि वहाँ पे शॉर्ट हैंड कंपलसरी है, ठीक है। तो आगे हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि क्या पे लेवल रखा गया और कितनी वैकेंसी है, ठीक है। तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि ये तीन टाइप की वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें आप अगर चाहें तो तीनों अप्लाई कर सकते हैं, अगर तीनों की योग्यता रखते हैं तो, अदरवाइज एक एक कर सकते हैं, जो भी आपको जिसमें इंटरेस्टेड है उसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए गोपनीय उप निरीक्षक गोपनीय जो है, इसकी अगर हम बात करें तो समूह गा में आती है और ये बयालीस सौ यानी कि लेवल सिक्स पे रखा गया है। दो सौ अड़सठ पदों के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकाली कि बाकी इसमें दो सौ अड़सठ में अभी कैटेगरी वाइज भी डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो उसको भी देखेंगे। ये पूरा विस्तृत Notification हमने आपको टेलीग्राम पर भी शेयर कर दिया, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया है, वहाँ से जाके आप पूरा Notification पढ़ लीजिए, आश्वस्त हो लीजिए, फिर अप्लाई करिए, फिर आप अपनी तैयारी जारी रखिए। तो और अगला जो पोस्ट है दोस्तों आपका पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक वाला है, ये लेवल अट्ठाईस सौ है, ठीक है। तो यानी कि जो सबसे ज़्यादा पे बैंड वाला है, पे लेवल वाला है, वो आपका पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय यानी कि जिसमें आपका स्टेनोग्राफी मांगा गया है, ठीक है, लेवल सिक्स वाला है दो सौ अड़सठ पदों के लिए, ठीक है। और सहायक उप निरीक्षक लिपिक वाला चार सौ उनचास पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। और सहायक उप निरीक्षक लेखा वाला जो कि ये भी अट्ठाईस सौ ग्रेड पे का है, यानी कि लेवल फाइव से है, दो सौ चार पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई। टोटल बात करें तो नौ सौ इक्कीस पदों के लिए आपसे आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, ठीक है। अगर आप इच्छुक हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे कैटेगरी वाइज दिया गया है कि किस कैटेगरी में कितनी पोस्ट आपका रिजर्व रखा गया है, ठीक है। तो इसको आप देख सकते हैं। आगे देख दोस्तों यहाँ पे ये भी दिया गया है कि पुलिस उप निरीक्षक में कितनी है, ठीक है। तो अलग-अलग पदों के लिए भी अलग-अलग कैटेगरी में यहाँ पे डिवाइड किया गया है, आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। आवेदन की अगर हम तिथि की बात करें तो जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे देखिए जो ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट होगा वो सात जनवरी 2024 से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, और 28 जनवरी तक चलेगा, ठीक है। 28 जनवरी तक आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, ठीक है। और शुल्क समायोजन, शुल्क जमा करने की तिथि 28 तारीख है। अगर मान लो आपके शुल्क में कुछ दिक्कत आती है तो समायोजन आपका 30 तक हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप इसमें कुछ संशोधन वगैरह कुछ भी नहीं कर पाएंगे, कुछ अप्लाई नहीं कर पाएंगे, तो आपको लास्ट डेट का इंतजार नहीं करना है।
ठीक है, अगर आप शॉर्ट हैंड सीखते हैं या आप शॉर्ट हैंड वाला नहीं करना चाहते, लिपिक वाला या लेखा वाला करना चाहते हैं, तो जो भी आपके लिए योग्यता है, जो भी आप रखने चा, करना चाहते हैं, फटाफट से अप्लाई करके अपनी तैयारी में लग जाइए। आवेदन शुल्क की बात करें दोस्तों तो चार सौ रुपया रखा गया है, ठीक है, इस भर्ती के लिए। तो इस चार सौ रुपये में आप चाहे एक पोस्ट के लिए करेंगे, चाहे आप तीनों के लिए करेंगे, जैसे आपके पास योग्यता होगी, ठीक है। अर्हताएँ देख लेते हैं तो राष्ट्रीयता तो वही दिया गया, बाकी जो शैक्षिक योग्यता है उसकी चर्चा करते हैं हम यहाँ पे। शैक्षिक योग्यता देखिए, पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय के लिए पहली बात तो आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, चाहे आप बीए, बीएससी, बीकॉम कुछ भी हो, ठीक है, बीटेक वगैरह कुछ भी हो, आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, ठीक है, भारत सरकार से मान्यता प्राप्त ग्रेजुएशन होना चाहिए। और दूसरा क्या है इसमें, कम से कम 25 शब्द प्रति मिनट की स्पीड से हिंदी टाइपिंग, वो भी इनस्क्रिप्ट कीबोर्ड पे, ठीक है, इनस्क्रिप्ट यहाँ पे लिख दिया इन्होंने साफ साफ, मंगल इनस्क्रिप्ट मिलेगा आपको, ठीक है, यूनिकोड में, तथा कम से कम 30 शब्द की स्पीड आपके अंग्रेजी में आनी चाहिए, टाइपिंग स्पीड है ये, ठीक है। और शॉर्ट हैंड की बात करें तो 80 शब्द प्रति मिनट की स्पीड से हिंदी आशुलेखन, आशुल आशुलिपिक श्रुतिलेख, ठीक है, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड द्वारा अवधारित शुद्धता के आधार पर अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया जाएगा, ठीक है, उनका मानक होगा, ठीक है। तो उसके आधार पे आपको 80 शब्द की स्पीड से 10 मिनट का डिक्टेशन बोला जाएगा, तो आपको यहाँ पे जो है शॉर्ट हैंड की तैयारी करना है, ठीक है। और शॉर्ट हैंड का आपको पता है कि शॉर्ट हैंड की प्रैक्टिस हम रेगुलर करा रहे हैं, जो हमारा Paid_batch चलता है उसमें आप ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको प्रैक्टिस करना है तो, ठीक है। आगे कह रहे हैं दोस्तों कि यहाँ पे जो कंप्यूटर वाला सर्टिफिकेट होगा, कह रहे हैं कि भारत सरकार के नाइलेट यानी कि राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान नाइलेट सोसाइटी, जिसका पहले नाम डोएक था, अब बदल के नाइलेट कर दिया गया है, उसके, उससे अगर आपके पास ओ लेवल है तो बहुत अच्छी बात है, अगर ओ लेवल नहीं है तो उसके इक्विवेलेंट, ठीक है, ओ लेवल के इक्विवेलेंट जो भी आपके पास P G D C A जो भी है आप रखते हैं, ठीक है, अगर आपने ग्रेजुएशन में कर रखा है कंप्यूटर, ठीक है, तो एक सब्जेक्ट के रूप में ले रखा है तो भी आप एलिजिबल हैं। तो क्या जो भी उसके इक्विवेलेंट है ओ लेवल के अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और उसमें क्या क्या है वो नीचे Notification में दिया गया है कि आप उसके पास वो सब डिग्री है, सर्टिफिकेट है, डिप्लोमा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सेम आगे बढ़ते हैं उप निरीक्षक लिपिक के लिए, तो यहाँ भी स्नातक चाहिए, टाइपिंग स्पीड सेम रखा गया है, ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों यहाँ पे दिया जाएगा, देना होगा आपको, और कंप्यूटर सर्टिफिकेट ओ लेवल के इक्विवेलेंट। और लेखा उपनिरीक्षक में यहाँ पे जो दोस्तों आपको कॉमर्स से आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, ठीक है। अभी तक दोनों में जो था कि आप किसी भी सब्जेक्ट से हो, चाहे आर्ट्स साइंस, ठीक है, कॉमर्स कहीं से भी हो, लेकिन यहाँ पे वाणिज्यिक यानी कि कॉमर्स से होना चाहिए, या लेखा शास्त्र में परास्नातक का डिप्लोमा है, ठीक है, अगर एमए वगैरह किए हैं, ठीक है, तो लेखा शास्त्र से तो भी आप एलिजिबल होंगे, तो दोनों में से जो भी है, ठीक है। और यहाँ पे जो टाइपिंग होगा कम से कम पंद्रह शब्द की स्पीड से आपका स्क्रिप्ट पे होगा, ठीक है। यहाँ टाइपिंग में थोड़ी छूट दी गई है और हिंदी के, हिंदी में पंद्रह शब्द की मांगी गई है, इंग्लिश में कोई टाइपिंग नहीं मांगी गई है, ठीक है। बाकी भारत सरकार के राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक जो ओ लेवल का समकक्ष रखा गया वो सेम रखा गया है, ठीक है। आगे यहाँ पे कह रहे हैं कि आवेदन करते समय अभ्यर्थियों को अपेक्षित शैक्षिक अर्हता अवश्य धारित करनी चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि कोई अगर अपेयरिंग में है तो अप्लाई कर देगा, तो नहीं, लास्ट डेट तक आपके पास होनी चाहिए सर्टिफिकेट, ठीक है। तो यहाँ पे साफ साफ इन्होंने लिखा अपीयर्ड अथवा सम्मिलित होने वाले अपियरिंग अभ्यर्थी पात्र नहीं रहेंगे, ठीक है, कि एग्जाम में बैठ रहे हैं और अप्लाई कर दिए हैं तो ऐसा नहीं है, ठीक है। आवेदन पत्र में आ, प्रदर्शित शैक्षिक अर्हता, यथार्थता, शुद्धता एवं समकक्षता को सिद्ध करने के लिए अभिलेखीय साक्ष्य प्रस्तुत करने के दायित्व अभ्यर्थी का होगा। इस संबंध में बोर्ड द्वारा निर्णय होगा और डोएक द्वारा यहाँ पे समकक्षता के विषय में शासनादेश परिशिष्ट तीन पर दिया गया है कि नाइलेट ओ लेवल के समकक्ष क्या क्या आपका चलेगा। अन्य बातें समान होने पर अभ्यर्थी को अधिमानी अर्हता दिया जाएगा, ठीक है। देखिए जैसे क्या दिया जाएगा, अगर डोएक नाइलेट सोसाइटी से उच्च प्रमाण पत्र या राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त कंप्यूटर एप्लीकेशन या स्नातक की उपाधि, ठीक है, ये सब देख लीजिए इसमें से क्या क्या है। विद्यालय अनुदान द्वारा मान्यता प्राप्त किसी संस्थान या महाविद्यालय से विधि में स्नातक किया हो, प्रादेशिक सेना में, और ये सब चीज़ें हैं, तो इनको अधिमानी अर्हता ये, ठीक है, तो अधिमानी अर्हता दिया जाएगा। आयु की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे जो दोस्तों जो आयु है वो अभ्यर्थियों ने दिनांक एक सात दो हज़ार तेईस को मिनिमम इक्कीस साल आपका होना चाहिए, ठीक है, एक सात को इक्कीस साल और इक्कीस से अट्ठाईस के बीच में जो है आपका आयु होना चाहिए जनरल कैटेगरी के लिए। बाकी यहाँ पे कैटेगरी वाइज अलग-अलग छूट दिया जाएगा, ठीक है। यानी कि आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो एक सात उन्नीस सौ पंचानवे से पूर्व तथा एक सात दो हज़ार दो के बाद में ना हुआ हो, यानी इसी दोनों के बीच में आपका जन्म हुआ है तो आप एलिजिबल होंगे। बाकी कैटेगरी वाइज यहाँ पे छूट दिया जाएगा, लेकिन आरक्षण का लाभ केवल उत्तर प्रदेश के निवासियों को ही दिया जाएगा। अगर आप किसी अदर स्टेट से हैं तो आप जनरल में अप्लाई करेंगे और जनरल वाला आपको माना जाएगा, ठीक है। बाकी वैवाहिक स्थिति वगैरह वह सब सेम चीज़ें होती हैं। शारीरिक दक्षता की बात करें दोस्तों तो किसी अभ्यर्थी को सेवा पद में जो नियुक्ति नहीं किया जाएगा जब तक कि मानसिक व शारीरिक दृष्टि से उसका स्वास्थ्य अच्छा ना हो। ये सब तो चीज़ें बाद में देखी जाएंगी, ठीक है। बाकी चिकित्सा बोर्ड, नाक भी, लेस, फ्लैट फीट, वेरी, ये मेडिकल वगैरह नॉर्मल मेडिकल होगा इसमें, ठीक है। भर्ती प्रक्रिया की यहाँ पे देखिए चयन प्रक्रिया कह रहे हैं कि यहाँ उत्तर प्रदेश पुलिस से लिपिक लेखा एवं गोपनीय सहायक संवर्ग नियमावली 2015 के हिसाब से कराया जाएगा। पहले इसमें रिटर्न एग्जाम होगा, ठीक है, ऑनलाइन परीक्षा होगी और ऑनलाइन परीक्षा में का जो सिलेबस होगा आपका वो आपका सामान्य हिंदी और कंप्यूटर के सौ अंक के होंगे, सामान्य जानकारी, समसामयिक विषय सौ अंक के, संख्यात्मक और मानसिक योग्यता सौ अंक के, और मानसिक अभिरुचि और बुद्धि लब्धि और तार्किक यानी कि रीजनिंग जो है सौ अंक के रहेंगे, ठीक है। तो टोटल ढाई सौ ढाई घंटे मिलेंगे, दो सौ प्रश्न होंगे, पचास पचास एक एक से रहेंगे, ठीक है, और चार सौ अंकों का पेपर होगा ये आपका, ठीक है। और इसमें पैंतीस परसेंट लाना कंपलसरी है, ठीक है। और विषय, प्रत्येक विषय में ध्यान दीजिएगा, प्रत्येक विषय में पैंतीस परसेंट लाना और कुल चालीस परसेंट लाओगे तब आप जो है पास किए जाओगे। बाकी नॉर्मलाइजेशन वगैरह वो सब रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नॉर्मलाइजेशन वाला वो रूल चलेगा यहाँ पे। आगे दोस्तों यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, अभिलेखों की संवीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षण, ठीक है। लिखित अभ्यर्थ लिखित परीक्षा में सफल पाए गए अभ्यर्थियों से अभिलेखों की संवीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षण में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी। कुल रिक्तियों की संख्या को दृष्टिगत रखते हुए बोर्ड द्वारा योग्यता के आधार पर एवं राज्य की आरक्षण नीति के अनुसार इस परीक्षण के लिए बुलाए जाने वाले अभ्यर्थियों की संख्या का विनिश्चय किया जाएगा, ठीक है। कितने गुना बुलाएंगे ये इनके ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पहले आपका रिटर्न हो जाएगा, शॉर्ट हैंड टेस्ट हो जाएगा, उसके बाद आपका जो है आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट लिया जाएगा। फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में ज़्यादा कुछ नहीं है, ठीक है। यहाँ पे एक तिरसठ आपका जो है न्यूनतम हाइट होना चाहिए, ठीक है, और एस सी एस टी के लिए एक सौ छप्पन होना चाहिए और सीना वही पाँच सेंटीमीटर फुलाना है, ठीक है। यानी कि पी एच टी होगा, नॉर्मल जो क्लर्कल टाइप के होते हैं वही होंगे, ठीक है। आपको ज़्यादा दौड़ भाग करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये आपके पी एच टी और पी एच टी होंगे। बाकी कंप्यूटर एवं टंकण आशुलिपि परीक्षा में देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए दिया गया है कि अभिलेखों की संवीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षा में सफल पाए गए अभ्यर्थियों से आहारकारी प्रकृति की कंप्यूटर टंकण परीक्षा में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी। कंप्यूटर टंकण की आहारकारी गति विज्ञप्ति में उल्लिखित अभ्यर्थी द्वारा आवेदित पद के अनुसार होगी, ठीक है। जिस पोस्ट के लिए जितनी स्पीड मांगी गई है वो आपको देना होगा, ठीक है। गोपनीय के लिए जैसे आपको दोनों टाइपिंग टेस्ट भी देना होगा, शॉर्ट हैंड टेस्ट भी देना होगा, ठीक है। तो बाकी यहाँ पे दिया गया लिखित परीक्षा के अभिलेखों एवं समीक्षा के मान से वेबसाइट पे यहाँ पे अपडेट देते रहेंगे। बाकी अगर आप हमारे पेड ग्रुप से जुड़े हुए हैं तो आपको शॉर्ट हैंड में के साथ साथ ये सारी अपडेट देते होंगे। अगर चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो उस पर भी आपको अपडेट दिया जाता रहेगा, ठीक है। बाकी आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, वो एकदम फ्री है, उसमें कोई चार्ज नहीं है। वहाँ पर सारी अपडेट आपको मिलती रहती है। जो भी कोई Notification आता है, चाहे वो वैकेंसी से रिलेटेड, चाहे वो रिजल्ट वगैरह जो भी हो, आपको वहाँ पर अपडेट मिलता रहता है, ठीक है। चिकित्सा के लिए यहाँ पे देखिए दिया गया है कि क्या क्या है चिकित्सा में क्या करेंगे, ठीक है। चरित्र सत्यापन और आयु सीमा में छूट वगैरह वो तो मैंने बता दिया कि उत्तर प्रदेश के मूल निवासियों को ही दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये भी दिया गया है कि जाति प्रमाण पत्र कहाँ कहाँ और किस कैटेगरी को कितना वर्ष का छूट मिला जाएगा, मिलेगा और कौन कौन सा वैलिड होगा, ये भी यहाँ पे दिया गया है कितने वर्ष का, ठीक है। तो 28 पेज का Notification है, पूरा Notification हिंदी में दिया गया है। विधिवत Notification पढ़ लीजिए। ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया सात तारीख से स्टार्ट हो जाएगी, फटाफट से अप्लाई करिए और अपनी तैयारी में जुट जाइए। I hope कि वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी आपके मन में कुछ डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।